साथियों आपको याद होगा, एंडिये की बैटर में हमने संक्रप लिया था कि हम देश की गरीबी को गरीबों की ताकत से ही गरीबी को पनास करेंगे। इसलिए इन वर्षों में हमारा सबसे जाना जोड गरीबों को ससक्त करने पर रहा। हमने स्रम योगी को सनमान दिया, डिगनीटी और लेवर पर बल दिया, हमने गरीब को सुरक्षा का एसाथ दिया, हमने गरीब को ये विश्वात दिया कि आपके हर प्रयास के पीछे एंडिये सरकार एक बरोसे मन साथी की तरह आपके साथ खड़ी है। जैसे किसान को अगर सही बीच और खात पानी मिल जाए तो वो पैदावर का रिकॉर्ड बना देता है। वैसे ही हमने गरीबों को सतक्त करने के लिए उन्हें हर संभव मदद की। इसका प्रयाम क्या आया? अभी नीती आयो की सबसे ताजा स्टड़ी आई है। आप में से कुछ मित्रों ने उसका उलेग भी किया। इस स्टड़ी के मुताबिक 2015-16 के बाद के पांच वर्सों में ही साड़े तेरा करोड लोग गरीबी रेखा से बहार आ गए है। इसके पूर्वा वर्ल बेंक की रिपोर्ट के सामने आया कि कैसे बहुत कम समय में ही 40-42 करोड लोगों ने गरीबी को परास्त किया है। आएमेप के मुताबिक Extreme Poverty याने अती गरीबी भी भारत में खत्म होने की कगार पर है। यह आएमेप का रिपोर्ट कह रही हैं। साथियों यहाँ NDA के आप सभी साथी तो जमीन से जुड़े लोग हैं। आप देखिए, जब किसी गरीब को पका घर मिलता है, तो यह सिर्फ एक छट की जरुवत पुरा नहीं करता है। बलकि यह उस परिवार को सुरक्षा कबच देता है, उसके सपनों को पंख देता है। जब गरीबों को बैंक लोन देने के लिए सरकार अपनी तरफ से गारंटी देती है, तब उनको एक साथी मिलता है, एक सहारा मिलता है। और ऐसे में प्रगती के लिए, तरक्की के लिए उनके प्रयास दो गुने हो जाते हैं। जब गरीब को हम मुप्त इलाज का भरोसा देते हैं, तो उससे एक परिवार ही नहीं, बलकि उसके आने वाली पीडियों का भविश भी सुरक्षित हो जाता है। आप सभी जानते हैं कि पहले जब गरीब परिवार में बिमारी आती थी, तो उसके पास दो ही विकल्पों होते थे। या तो अपनी आखों के सामने अपनों को जीवन के लिए संगर्श करते देखें, या फिर मकान, दुकान, खेत, खलिहान, जो भी थोड़ा बहुत पास में हो, उसे बेचें या गिर भी रखें। पीडी दर पीडी गरीब को गरीब रखने के इस कुछ चक्रों को भी NDA सरकार की अनेक योजनाओं ने तोड़ दिया है। गांदी जी से लेकर बाबा सा बांबेड कर और लोहिया जी तक सभी ने जिस सोशल जस्टिस की सामाजिक न्याई की अवधारा की थी। और मैं समनता हूँ हम जो कर रहे हैं वो यही सच्चा सोशल जस्टिस है, सामाजिक न्याई। एंडिये सरकार ने वोट बेंक की राजनीति को विकास वात की राजनीति में बदला है। ये एंडिये सासन ही है, जिसमें छोटे किसानों, रहिडी पटली, फुटपांत वालों को पहली बार मदद मिल रही है। हमारे विश्वक अर्मा सात्यों को भी पहली बार ये विश्वास मिला है कि उनके लिए भी कोई सरकारी योजना बन सकती है। सात्यों, गरिबी से भारत की इस लड़ाई का एक और पक्षा है। आप सब ये भी जानते हैं कि पहले हमारी माताओ बहनों के नाम पर प्रॉपर्टी खरिंदे का चलन कमी था। वे एक प्रकार से घर के समाज के आर्थिक फैसलों से कटी हुई थी। देश की आधी आबादी और परिवार को चलाने वाली ताकत का जब ये हाल हो तो गरीबी से पार पाना आसान कैसे हो सकता था। अब जब बहनों के नाम बैंक अकाउंट खुले उनके नाम पर घरों की रजिश्ट्री हुई उनके नाम पर रण मिलने लगे तो एक नया सामर्त समाज में पैदा हुआ। मुद्रा योजना की सबसे बड़ी लाभारती हमारी बहने है। ये स्वयम सहात्या समूग की आदिवासी बेहनों से मिलना हुआ जितने समूग ते उन्हों ने कहा अब तो हमेरी पहचान है हम लगपती दीजी हैं हमारा कारोवार इतना है कि आज हम लगपती बन गए हैं ये बहुत बड़ा परिवर्तन है साथियो एंडिये सरकार ने महिला के कल्यार को उनकी तकलीप कम करने को सरवोच्य प्रात्विक्ता दी है जब घर में टॉयलेट बना तो बहनों को सम्मान और सुरक्षा दोनों मिला जब नल से जल आया गैस का सिलेंडर आया तो उनकी परेशानी कम हुई उनके समय की बचत होई इस समय को वो अपने परिवा की आय बढ़ाने में उप्योग कर रही है यह सिर्फ गरीबी से बाहर निकलने का प्रयास नहीं है बलकि विमेन लेट डेवलोप्मेंट का रास्ता है जिसे एंडिये ससक्त कर रहा है आज डिफेंस से लेकर माइनिंग तक हर सेक्टर को बेटियों के लिए खोल दिया गया है देश को पहली आदिवासी महिला राष्पती देने का सौभा गया एंडिये को मिला है